हेलो बच्चों, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ पेपर टीरिंग एन पेस्टिंग एक्टिविटी से ट्राफिक लाइट्स कैसी बनाएं इसके लिए हमें चाहिए एक वाइट शीट, एक रेक्टांगुलर ब्लैक शीट यहाँ पे मैंने एक यूजड ब्लैक शीट लिए जो दूसरी तरफ से बिलकुल साफ है इसे मैंने नीचे की तरफ से रेक्टांगुलर शीट में थोड़ा सा कट कर लिया है ये बना रही हूँ मैं ट्राफिक लाइट का पोल इसे हम पेस्ट कर लेंगे आप चाहें तो घर में बड़ों की हेल्प ले सकते हैं अब हम 3 सरकल्स ड्राउ करेंगे और फिर रेड, यलो और ग्रीन कलर के पेपर के टुकडे लेंगे आप चाहें तो किसी मैगजीन स में से भी ले सकते हैं फिर उसके बाद में हमें इन पेपर को ले करके धीरे धीरे अपनी फिंगर्स के हेल्प से टीर करना है ध्यान रहे आपको इसे tear करना है ना कि काटना है काटना नहीं है आपको धीरे-धीरे tear करना है यहाँ पे मैं red color के paper को tear कर रही हूँ उसके बाद yellow and green color के papers को भी मैंने tear कर लिया है और इन्हें collect कर लिया है फिर हम favicol apply करेंगे और फिर एक-एक paper का piece उठाएंगे और उसे stick करते जाएंगे ध्यान रहे सबसे उपर वाले circle में हमें red color के pieces stick करने है एक-एक paper के piece को उठाना है और stick करते जाना है traffic light में सबसे उपर की तरफ red light होती है जो कि हमें बताती है कि अब हमें रुकना है red light says stop अब हम yellow paper लेंगे और उसे stick करते जाएंगे yellow light कहती है get ready to start और green light कहती है go green light says go ये हमने lights complete कर ली है अब हम हर एक light की आगे उसके starting sound की letter लिखेंगे jay see r r red y y yellow g g green now it's your turn bye bye ल च्कित लूटे रय। बत्र प्सफे थ puòसो अधने मैंगे र छो sometimeuição दूसे कहती है